हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित कुछ प्रश्नों को लेकर हम लोग रोज आपके सामने हाजिर होते हैं और इन प्रश्नों के माध्यम से आप अपनी तैयारी को जांच सकते हैं। इसी क्रम में आज भी कुछ प्रश्न आप लोगों को हमने दिया था, तो अब बारी है इन प्रश्नों के उत्तर की। अगर अभी तक आप लोगों ने इन प्रश्नों को सॉल्व नहीं किया है तो वीडियो को कुछ देर पॉज करके प्रश्न को सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो परसेंटेज आपको कभी अप दिखाई देगा, यानी कि जिस नंबर पे ज़्यादा संख्या में लोगों ने वोट किया है वो शायद हो सकता है कि गलत भी हो, और जिस पर लोगों ने कम वोट किया है हो सकता है कि शायद वो सही भी हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक एक प्रश्न को देखते हुए। सबसे पहला प्रश्न है कि यदि ए और बी के बीच की दूरी 100 किलोमीटर है और दो बार ए से बी तक जाने और वापस आने में चार घंटा का समय लगा तो औसत चाल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोटिंग हुआ है, लोगों ने चुना है 25 किलोमीटर प्रति आवर को। इस पर आप देख सकते हैं 48% लोगों ने इस ऑप्शन को चुना है, लेकिन कई सारे लोगों ने 50 किलोमीटर प्रति घंटा, 100 किलोमीटर प्रति घंटा, 90 किलोमीटर प्रति घंटा जैसे ऑप्शंस को भी चुना है। तो देखते हैं इसका सही उत्तर क्या है। सीधी सी बात है मेरे दोस्तों, ये गणित का सिंपल सा फॉर्मूला है कि चाल बराबर दूरी बट्टा समय। आपको इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना था और इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हुए आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते थे। अब आपसे पूछा गया है कि ए और बी के बीच की दूरी 100 किलोमीटर है और दो बार ए से बी तक जाने में और वापस आने में, यानी कि आपकी कुल दूरी हो गई 400 किलोमीटर। चूँकि आप दो बार गए हैं और दो बार वापस आए हैं तो कुल दूरी 400 किलोमीटर हो गई और इसमें समय लगा है चार। तो इस तरह आपका जो सही उत्तर होगा 100 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। इसी तरह से हम लोग अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हम लोगों का अगला प्रश्न है कि हाल में उत्तर पूर्व के किस राज्य में हिंसा के बाद राज्यपाल को सूट एंड साइट का ऑर्डर जारी करना पड़ा। यहाँ पर अधिकतर लोगों ने सही उत्तर दिया है। इसका सही उत्तर मणिपुर है। मणिपुर में मेरे दोस्तों हाल में वहाँ की हाईकोर्ट ने मैती जनजाति, आप लोग को नाम याद रखना है, मैती जनजाति को आरक्षण दे दिया। इसके विरोध में अन्य जनजातियों ने वहाँ पर विरोध प्रदर्शन कर दिया और इस क्रम में हिंसा भड़क उठी, जिस हिंसा को नियंत्रण में लाने के लिए राज्यपाल को सूट एंड साइट का ऑर्डर देना पड़ा है। तो सही उत्तर यहाँ पर मणिपुर है, जिस पर आप देख सकते हैं अधिकतर लोगों ने सही जवाब दिया है। इसके बाद तीसरे प्रश्न की तरफ है कि इनमें से कौन भारत का एक संरक्षित जीव है। यहाँ पर कल की तरह बहुत सारे लोगों ने गलत उत्तर दिया है। आप देख सकते हैं इक्यानवे प्रतिशत लोगों ने चुना है गंगा की डॉल्फिन, लेकिन मेरे दोस्तों आप नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर इसका सही उत्तर होगा कि इनमें से एक से अधिक। अब पूछेंगे कि इनमें से एक से अधिक ये वाला उत्तर कैसे सही हुआ, तब आप लोग को बता दें फर्स्ट ऑप्शन था आपका उड़ीसा के कछुए।
उड़ीसा में आप लोग को पता होना चाहिए एक विशेष प्रकार के कछुए पाए जाते हैं जिनको ऑलिव रिडले कछुआ कहा जाता है। ये ऑलिव रिडले कछुआ जो है ये एक मांसाहारी प्रजाति का कछुआ होता है और हाल फिलहाल में इस प्रजाति के कछुए के संरक्षण के लिए उड़ीसा की हाई कोर्ट ने भी सरकार को निर्देश दिए हैं। इसी तरह से राजस्थान का गिद्ध जो है बीकानेर में इसके संरक्षण के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। हिमालयन बकरी ये भी है ऑप्शन में, और गंगा के डॉल्फिन तो बिल्कुल है, गंगा हमारे भारत का संरक्षित जलीय जीव है, लेकिन आप लोग को ध्यान रखना चाहिए था कि यहाँ एक से ज़्यादा विकल्प सही हैं, इसलिए आपका सही उत्तर होता है ई ऑप्शन, जो कि सबसे नीचे वाला ऑप्शन है कि इनमें से एक से अधिक ऑप्शन सही है। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है कि हाल ही में किसने डायमंड लीग में पदक जीता है? डायमंड लीग में पदक जीता है हमारे देश के प्रसिद्ध जो भाला फेंक के खिलाड़ी है नीरज चोपड़ा ने। ये डायमंड लीग आयोजित किया गया है दोहा में, और आप लोग को बता दें कि नीरज चोपड़ा जो कि ओलंपियन है, जिन्होंने ओलंपिक में पदक भी जीता था, उन्होंने डायमंड लीग में भी पदक जीता है और इन्होंने भाला फेंक में अट्ठासी दशमलव छः सात मीटर का भाला फेंका है और इसके साथ साथ इन्होंने मेडल जीता है भारत के लिए। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो हाल ही में चर्चा में रहा आईपीसी की कौन सी धारा है जो समलैंगिक विवाह का विरोध करती है? समलैंगिक विवाह का अर्थ है कि लड़का लड़का से शादी कर सकता है और लड़की लड़की से शादी कर सकती है। आप लोग को पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट में हाल फिलहाल में वहाँ पर एक याचिका दी गई है, जिस याचिका के लिए संविधान पीठ बैठी है सुप्रीम कोर्ट की, और संविधान पीठ यह देख रही है कि आईपीसी की जो धारा 377 है जो समलैंगिक विवाह का प्रतिरोध करती है, ये वाली धारा सही है या नहीं है, इसको जांचने के लिए सुप्रीम कोर्ट बैठी है। इसी के जवाब में भारत सरकार ने धारा 377 का समर्थन किया है और साथ में भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपना पक्ष रखा है कि समलैंगिक विवाह को अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। अतः आपका यहाँ पर सही उत्तर धारा 377 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो है, हाल ही में किस देश के विदेश मंत्री 12 साल के बाद की यात्रा पर भारत आए हैं? तो इसका सही उत्तर मेरे दोस्तों बहुत सारे लोगों ने सही बनाया है, वो आंसर है पाकिस्तान। पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो 12 साल के बाद भारत यात्रा पर आए हैं और उनकी ये भारत यात्रा उनके आने के साथ ही विवादों में घिर गई। आप लोग को पता होना चाहिए कि वो भारत शंघाई कोऑपरेशन काउंसिल की बैठक में आए हैं और यहाँ उन्होंने गोवा में ये बैठक हो रही है, इसमें भाग लिया। लेकिन भारत आने के साथ साथ इन्होंने कश्मीर का मुद्दा छेड़ दिया, जिसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी इनको जवाब दिया। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पाकिस्तान। तो इस तरह से कल भी हम लोगों ने आपको कुछ प्रश्न दिए थे। जिन लोगों ने कल प्रश्न नहीं बनाए होंगे आप लोग नीचे जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कई सारे प्रश्न इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर आपको प्रत्येक दिन इसी तरह से छः से दस प्रश्न दिए जाएंगे, उसके साथ साथ उसका डिस्कशन भी करवा दिया जाएगा, ताकि अगर आप में किसी तरह का कन्फ्यूज़न हो तो कन्फ्यूज़न भी दूर हो जाए। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर से आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.